सकारात्मक सुधार किया, इसका विरोध हम नहीं कर रहे हैं। बीपीएससी ने अच्छा सुधार किया, हम इसका स्वागत कर रहे हैं। ई ऑप्शन को आप हटा दीजिए, इसके लिए हम प्रयास जारी रखेंगे और इसके लिए अगर छात्र कहेंगे तो हम आंदोलन भी करेंगे। 99 परसेंट टीचर है जो छात्र हित में काम नहीं कर सकते, सिर्फ एक परसेंट टीचर है जो छात्र हित में सोचते हैं। ये जो तर्क दे रहे हैं कि कहीं भी इस तरह की व्यवस्था नहीं है यूपीएससी में या अन्य सिविल सेवा में, तो कहीं यूपीएससी में या कि कहीं अन्य सिविल सेवा में डेढ़ सौ का डेढ़ सौ प्रश्न बाहर आ गया था क्या विजेंद्र प्रसाद यादव जी? तो हमने ये नहीं कहा कि बदलाव का हम विरोध कर रहे हैं, हमने कहा कि बदलाव सकारात्मक है, इसका हम स्वागत करते हैं, लेकिन कुछ समय मिलना चाहिए। पीटी में निगेटिव मार्किंग ला रहे हैं, इसका भी हम लोग स्वागत कर रहे हैं, लेकिन ई ऑप्शन को आप हटा दीजिए कि जब तक पुराने टीम को आप नहीं बदलिएगा, अमरिंदर कुमार जैसे लोग को नहीं हटाइएगा, तो फिर जो अंदर से जो चल रहा है उस सिस्टम में जो घुन लगा हुआ वो तो फिर चलता रहेगा ना। अमरिंदर कुमार जैसे लोग हैं जो पहले से जिन पे हम लोग आरोप लगा रहे हैं कि धांधली सेटिंग करवाते हैं ये लोग, तो फिर तो ये करवा सकते हैं ना। किन्हीं को छात्र हित से मतलब नहीं है, मैं एक लाइन में कहूँ तो छात्र हित से मतलब नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आदेशपुरी। बीपीएससी अड़सठवीं में पूरी तरह से बीपीएससी सिविल सेवा को बदल के रख दिया गया है। आपको बता दें कि पीटी में निगेटिव शुरुआत हुआ है, मेंस में ऑप्शनल की एक तरह से छुट्टी कर दी गई है। एसए पेपर को इंट्रोड्यूस किया गया है 300 नंबर के लिए। हमारे साथ हैं छात्र नेता दिलीप हैं, लगातार बीपीएससी में बदलाव चेंजिंग के लिए, पारदर्शिता के लिए आवाज़ उठाते रहे हैं। इनसे ही बात करेंगे। दिलीप जी, अड़सठवीं पूरी तरह से बदल चुका है पिछले सड़सठ एग्जाम से, क्या कहना है इस पर, कैसे देख रहे हैं इसको?
देखिए, सबसे पहले तो हम ये कहेंगे कि जिस तरह का बदलाव मेंस में किया गया है, तो ये बदलाव हम लोग जब परीक्षा देना शुरू किए थे बीपीएससी का, उस समय हम लोग चाहते थे कि ऐसा बदलाव हो, लेकिन उस समय कोई लड़ने वाला था नहीं था, आवाज़ उठाने वाला नहीं था और कोई सुनने वाला नहीं था।
हम्म, हम्म,
अध्यक्ष भी जो पहले के थे वो सुनते ही नहीं थे, न मिलते थे किसी से।
हम्म,
लेकिन ये जो बदलाव किया गया ये बहुत ही सराहनीय है, सकारात्मक है और इसका हम स्वागत करते हैं और सबसे ज़्यादा धन्यवाद देते हैं अतुल प्रसाद जी को।
हम्म,
हालांकि जब परसेंटाइल आ रहा था तो सबसे ज़्यादा विरोध हमने किया था अतुल प्रसाद जी का, मेरे इतना विरोध किसी ने नहीं किया होगा अतुल प्रसाद जी का। और अतुल प्रसाद जी के बारे में हमने बहुत सारी बातें बोली विरोध में, लेकिन ये जो फैसला है कि अड़सठवीं से जो मेंस में बदलाव किया गया, ये बहुत ही अच्छा फैसला है, सराहनीय फैसला है। हम लोग लगातार मेंस में सुधार की मांग कर रहे थे, बदलाव की मांग, मतलब स्केलिंग सिस्टम को लेके कि एक समान व्यवहार सभी सब्जेक्ट के साथ होना चाहिए।
हम्म, हम्म,
अड़तालीस से बावनवीं में क्या हुआ, एंथ्रोपोलॉजी जो लोग रखे नाइन्टी परसेंट लोग पास कर गए।
हम्म,
एक बार क्या हुआ, दो एग्जाम में क्या हुआ, उसके बाद एल एस डब्ल्यू जो रखे पास कर गए, बूम कर गया एल एस डब्ल्यू। कभी हिंदी बूम कर जाता था, कभी ज्योग्राफी बूम कर जाता था। तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरा कहना है कि सभी सब्जेक्ट के साथ एक समान व्यवहार हो। और ये जो परसेंटाइल लोग को लेके जो आंदोलन हुआ, तो संभवतः बाईस अगस्त को हम लोग मिले थे, बाईस अगस्त को ही मिले थे पहली बार चेयरमैन साहब से, और उस दिन भी हमने कहा था।
हम्म,
उसके बाद हम इस बार जब सड़सठवीं का रिजल्ट आया है और उसमें जो गड़बड़ी हो उसको लेकर जब हम मिले हैं चेयरमैन साहब से, अभी तक हम तीन या चार बार मिले हैं। तो हर बार ऐसा नहीं था कि जिस मुद्दे को लेकर हम लोग आंदोलन करें सिर्फ उसी मुद्दे पे बात होता था, और सभी मुद्दों पे जो बीपीएससी से संबंधित है सभी मुद्दों पे बात होता था।
हम्म,
और इन सब मुद्दों पर भी बात होता था। तो उन्होंने कहा भी था कि स्केलिंग सिस्टम हम लाएंगे, हटाएंगे, क्या करेंगे, किस तरह से ऑप्शनल को हटाएंगे, हम राय लेंगे। तो हम कहे राय लीजिए Student से, कोई दिक्कत नहीं। स्केलिंग पे शायद राय भी लिया गया है, तो उसी आधार पर उन्होंने कहा। और हमने उनको एक बात ये बोला था, मेरे मुंह से निकल गया था कि इससे अच्छा है कि आप इतना जो विवाद हो रहा है सब्जेक्ट को लेके कि किसी सब्जेक्ट में बूम कर रहा है, कुछ हो रहा है, तो आप ऑप्शनल सब्जेक्ट को हटा दीजिए, हटा दीजिए। मैंने हंसते हुए कहा था कि इससे अच्छा ऑप्शनल सब्जेक्ट को ही क्यों नहीं हटा देते आप। तो बड़ी गौर से वो मुझे उस समय देख रहे थे और मुझे नहीं पता था कि वो मेरी बात का इतना वो उनके ऊपर असर कर गया और ऑप्शनल एक तरह से हट ही गया, क्वालिफाइंग हो गया। तो देखिए हम इसका स्वागत करते हैं। कल रात में हमने एक वीडियो डाला था जिसमें हमने कुछ बात कही थी, उसको लोग गलत तरीके से ले लिए। हमने ये नहीं, विरोध नहीं किया, आप उस वीडियो को अभी भी सुनिए तो हमने ये नहीं कहा कि बदलाव का हम विरोध कर रहे हैं, हमने कहा कि बदलाव सकारात्मक है, इसका हम स्वागत करते हैं, लेकिन कुछ समय मिलना चाहिए। जैसे जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं, अचानक से कुछ बदलाव होता है, वैसे भी कोई भी अगर व्यवस्था में परिवर्तन आता है तो कुछ लोगों को परेशानी जरूर होती है, तो इस बात का ख्याल रखा जाना चाहिए। लेकिन ये भी बात है कि अगर थोड़ा समय लगेगा तो पता नहीं बाद में क्या होगा नहीं होगा, चेंजिंग नहीं भी आ सकता। तो खैर जो भी हो, कुछ लोगों को दिक्कत इससे ज़रूर होगी, लेकिन एडजस्ट कर सकते हैं क्योंकि आपको समय भी मिल जाएगा। पीटी अभी फॉर्म ही भरा रहा है, इसी समय ये नोटिस जारी कर दिया गया, तो एक अच्छी शुरुआत हुई है, तो इसके लिए हम धन्यवाद देते हैं अतुल प्रसाद जी को। लेकिन एक चीज़ और हम इसमें कहना चाहेंगे कि आप पीटी में निगेटिव मार्किंग ला रहे हैं, इसका भी हम लोग स्वागत कर रहे हैं, लेकिन ई ऑप्शन को आप हटा दीजिए, ई ऑप्शन को आप हटाइए, इसकी मांग छात्र भी कर रहे हैं।
लेकिन दिलीप जी, हम जब भी उनके पास गए हैं, मैं भी चार पांच बार उनसे इंटरव्यू किया हूँ, ई ऑप्शन को लेके हमेशा वो कहते हैं तो बड़ा अच्छा चीज़ है, इससे तो कोई दिक्कत होना ही नहीं चाहिए छात्रों को, और वो हटाने के मूड में है भी नहीं इसे।
देखिए ये अमरिंदर कुमार जी के द्वारा उनको तर्क दिया गया होगा कि क्यों अच्छा चीज़ है, वो अपने फेवर में बोल रहे हैं अमरिंदर कुमार जी। तो इसलिए हम प्रयास करेंगे कि एक बार फिर अतुल प्रसाद जी से हम मिलें और उनको बताएं कि ई ऑप्शन से क्या दिक्कत है। उसमें दो ऑप्शन है ई ऑप्शन में, इनमें से एक से ज़्यादा सही ऑब्लिक इनमें से कोई सही नहीं है। तो दोनों एक साथ कैसे, कोई कोई किसी क्वेश्चन का आंसर अगर ये सोच के मार रहा है कि इनमें से दो से ज़्यादा ऑप्शन सही है तो वो भी सही हो गया, और कोई ये सोच के वो ई ऑप्शन मार रहा है कि इनमें से कोई भी आंसर सही नहीं है और दोनों का सही हो जा रहा है, तो ये तो गलत है ना। तो इस चीज़ के बारे में हमको समझाना पड़ेगा, हालांकि हम समझा चुके हैं, लेकिन अमरिंदर कुमार कहीं ना कहीं हावी है इस चीज़ पे। तो फिर एक बार हम प्रयास करेंगे कि अतुल प्रसाद जी से मिल के हम उनको बताएं कि ये ऑप्शन से क्या दिक्कत है। हम लोगों को देखिए, हमें पर्सनली तो कोई दिक्कत नहीं है, स्टूडेंट्स को दिक्कत है इसलिए हमको दिक्कत है। पर ये अभी मेंस में सुधार किया गया है, बदलाव किया गया है। Student 99% Student इसका स्वागत कर रहे हैं, 99% स्टूडेंट्स इसका स्वागत कर रहे हैं, हम भी स्वागत कर रहे हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स के साथ हम खड़े हैं, हम कोचिंग वाले के साथ थोड़े खड़े होंगे, हम स्टूडेंट्स के साथ खड़े होंगे।
हाँ, लेकिन कोचिंग वालों की बात कर रहे हैं तो बहुत सारे शिक्षकों का मेरे पास भी फ़ोन आया कि ये गलत है, आ, उनका भी जीविका इनसे जुड़ा हुआ है। ये उनका कहने का तर्क था जो मैं आपको बता रहा हूँ। और उन्होंने भी तर्क दिया कि आ, कि विश्वविद्यालयों में सब्जेक्ट की पढ़ाई ख़त्म हो जाएगी एक तरह से, लोग ये सब्जेक्ट नहीं लिया करेंगे। तो इन सब लेकर ऑब्जेक्शन थोड़ा है शिक्षकों के तरफ से, कुछ छात्र भी है उनके तरफ से भी है।
देखिए, ये तर्क दिया जाना कि यूनिवर्सिटी से सब्जेक्ट ख़त्म हो जाएगा, ये मुझे थोड़ा दो परसेंट सही मान लेते हैं, बाकी 98 परसेंट ये तर्क सही नहीं है। इसलिए नहीं सही है कि क्या जितने स्टूडेंट्स ग्रेजुएशन करते हैं, क्या सभी यूपीएससी या bpsc की तैयारी करते हैं क्या?
हम्म।
ऐसा तो नहीं है, सभी लोग यूपीएससी या bpsc की ही तैयारी तो नहीं करते हैं ना। तो ऐसा नहीं है, बाईस सब्जेक्ट को रखा गया है ना, तो क्या इसके अलावा कोई सब्जेक्ट की पढ़ाई नहीं होती है यूनिवर्सिटी में क्या?
हम्म। हम्म।
तो ये तर्क मुझे नहीं लगता है कि सही है। और देखिए, यूपीएससी हो या bpsc हो, सिविल सेवा की जो परीक्षा होती है वो अधिकारियों की नियुक्ति के लिए है, जो कि जाके सरकारी योजनाओं को क्रियान्वित करे, सरकार को योजना बनाने में मदद करे।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए समय समय पे, समय समय पे बदलाव होना जरूरी है परीक्षा पैटर्न में। ये समय की मांग होती है, बदलाव होना चाहिए। और bpsc में इस तरह का बदलाव हम लोग लंबे समय से चाहते थे, लेकिन चलिए अच्छा हुआ कि कम से कम इतना आंदोलन जो परसेंटाइल को लेके हुआ और पेपर लीक जो उजागर हमने किया, तो पेपर लीक के बाद से
हम्म। दिलीप जी क्या मानते हैं, पेपर लीक एक बहुत बड़ा कैटलिस्ट का काम किया bpsc में सुधारों को लेकर?
बिल्कुल पेपर लीक को जो उजागर हमने किया, उसके बाद जो मुख्यमंत्री जी का हस्तक्षेप हुआ और ये मामला जो इतना उजागर हुआ, तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा एक कैटलिस्ट का काम किया कि bpsc में सुधार की जरूरत है। क्योंकि जब कोई संस्था, कोई संगठन अगर बदनाम हो जाता है ना, तो कितना भी चोर क्यों ना उसमें बैठा रहे, वो चाहता है कि हम अपनी छवि को सुधारें। और bpsc में यही हो रहा है। और इनको अतुल प्रसाद जी को लाया ही गया है इसीलिए।
हम्म।
ये तो अमेरिका चले गए थे, ये तो रिटायर्ड आदमी है, अमेरिका चले गए थे, इनको लाया ही गया।
हम्म।
जैसा कि मुझे पता चला कि आप bpsc को सुधारिए, इसमें सुधार कीजिए, छवि को सुधारिए। इनको सुधारने के लिए लाया गया, छवि सुधारने के लिए, bpsc की छवि सुधारने के लिए लाया गया है। लेकिन फिर वही सवाल मेरा है कि जब तक पुराने टीम को आप नहीं बदलिएगा, अमरिंदर कुमार जैसे लोग को नहीं हटाइएगा, तो फिर जो अंदर से जो चल रहा है उस सिस्टम में, जो घुन लगा हुआ, वो तो फिर चलता रहेगा ना। अतुल प्रसाद जी कितना भी अच्छा काम चाहे ये कर ले, बदलाव ला दिए, लेकिन फिर सेटिंग तो हो जाएगा। मान लीजिए अमरिंदर कुमार जैसे लोग हैं जो पहले से, जिन पे हम लोग आरोप लगा रहे हैं कि धांधली सेटिंग करवाते हैं ये लोग, तो फिर तो ये करवा सकते हैं ना, भले आप सकारात्मक सुधार किए।
हम्म। काट निकाल सकते हैं इसका, काट इसका निकाल सकते हैं वो।
क्या काट निकाल, मान लीजिए कितना भी आप सुधार कर दीजिए, ठीक है, सुधार बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन जब आपका ओ एम आर सीट ही रंग दिया जाएगा, उसके बाद आप निगेटिव मार्किंग ला दीजिए, कुछ कर दीजिए, ओ एम आर सीट ही रंग दिया जाएगा जिसका पैसा लिया जाएगा, मेंस की कॉपी ही लिखवा दी जाएगी जैसा कि अभी तक हुआ है, इंटरव्यू में मनमाना नंबर दे दिया जाएगा पैसा लेके, तो फिर तो ये सुधार तो ठीक है, लेकिन ये बंद होना चाहिए ना, धांधली सेटिंग बंद होना चाहिए, मेरा ये कहना है।
हम्म। हम्म।
सुधार का हम स्वागत करते हैं, और ये जो हुआ है सुधार, निबंध लाया गया है जो एक नया पेपर है, उसके बाद ऑप्शनल को जो है एमसीक्यू कर दिया गया और क्वालिफाइंग कर दिया गया।
हम्म।
तो देखिए हम लोग इसका स्वागत करते हैं। कुछ कोचिंग वाले कल मुझे फ़ोन किए शाम में, कुछ Student भी फ़ोन किए कि मेरे टीचर जो है फलना टीचर बोल रहे हैं कि दिलीप जी को आंदोलन करना चाहिए।
हम्म हम्म।
तो हमने उनसे कहा कि भाई आपके टीचर उस दिन कहाँ थे जब चौंसठवीं में चौदह प्रश्न का उत्तर गलत दिया गया, सड़सठवीं में नौ प्रश्न का उत्तर गलत दिया गया, एक शब्द नहीं उनके मुंह से निकला कि bpsc ने क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है। कहाँ थे उस समय ये टीचर लोग? आज जब ऑप्शनल एक तरह से समाप्त ही कह लीजिए कर दिया गया, तो आज मुंह खुल रहा है कि गलत कर रहा है bpsc. कैसे गलत कर रहा है bpsc भाई? हम विरोध के लिए विरोध नहीं करते हैं, हम विरोध के लिए विरोध नहीं करते हैं। जहां गलत होता है Student के साथ वहां हम विरोध करते हैं। और bpsc ने, bpsc के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी ने ये अच्छा कदम उठाया है, सराहनीय है, साहसिक कदम है, तो इसका हम स्वागत करते हैं। लेकिन जो कोचिंग वाले, कोचिंग वाले भी दो फार्म में हैं। देखिए सभी कोचिंग वाले विरोध नहीं कर रहे हैं, कुछ कोचिंग वाले विरोध कर रहे हैं, कुछ सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो यह हो क्या रहा है कि जो ऑप्शनल पढ़ा रहे हैं तो वो विरोध कर रहे हैं कि ऑप्शनल सब्जेक्ट एक तरह से समाप्त हो गया। जिनका सिर्फ जीएस का बैच चलता है तो वो खुलेआम सपोर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ कोचिंग वाले भी सब अपना फायदा देख रहे हैं, किन्हीं को छात्र हित से मतलब नहीं है। मैं एक लाइन में कहूँ तो छात्र हित से मतलब नहीं है इन सबको। दो तीन टीचर ऐसे होंगे जिनको छात्र हित से मतलब होगा, बाकी सभी टीचर को बिजनेस से मतलब है, पैसा से मतलब है। जब परसेंटाइल पे आंदोलन हुआ, कितने टीचर आए साथ में भाई? जब नौ प्रश्न का उत्तर सड़सठवीं में गलत दिया गया, चौसठवीं में चौदह प्रश्न का उत्तर दिया गया, कितने टीचर हैं, कितने टीचर हैं जो आके बोले यूट्यूब पे, फेसबुक पे या लिखे ही या मीडिया में आके बोले कि हाँ bpsc ने गलत उत्तर दिया है? मात्र दो तीन टीचर आए होंगे, बाकी टीचर कहाँ थे? तो आप पढ़ा रहे हैं वहाँ गलत हो जा रहा है, उस पर आपको बोलने में नहीं हो रहा है, लेकिन जब सकारात्मक सुधार हो रहा है तो वहाँ पे आपका मुंह खुल रहा है। दिलीप कुमार जा रहा है कोचिंग में, आंदोलन छात्र हित में कर रहा है परसेंटाइल खत्म करवाने के लिए और नौ प्रश्न का जो उत्तर गलत दिया गया है उसको सुधार करवाने के लिए, धांधली सेटिंग की सीबीआई जांच के लिए आंदोलन कर रहा है। और दिलीप कुमार जा रहा है कोचिंग में तो ऐसे मुंह लटक जा रहा है कि दिलीप जी बैच डिस्टर्ब हो जाएगा तो ये हो जाएगा बोलते हैं। और हमने चार दिन पाँच दिन पहले लाइव आकर बोला था, जिन छात्रों को हमने देखा है कि कुछ लोग जो है कमेंट कर रहे थे कि दिलीप जी कोचिंग का सपोर्ट कर रहे हैं, हम कोचिंग का सपोर्ट कैसे कर रहे हैं जी? चार दिन पहले मेरा देखिए फेसबुक यूट्यूब पर लाइव आके हमने टीचर लोग के बारे में क्या बोला है। हम अभी भी बोल रहे हैं, दावे के साथ बोल रहे हैं कि जो टीचर, पटना की मैं बात कर रहा हूँ, 99% टीचर है जो छात्र हित में काम नहीं कर सकते, सिर्फ एक परसेंट टीचर है जो छात्र हित में सोचते हैं, और उन टीचर को हम सलाम करते हैं, प्रणाम करते हैं जो छात्र हित में सोचते हैं। लेकिन 99% टीचर जो है व्यवसाय बना दिए हैं। कोचिंग एक दिन दो घंटा बंद कर देंगे तो इनको ये हो जाएगा, लेकिन दो घंटा आप कोचिंग बंद कर दीजिएगा तो मतलब अब पहाड़ टूट पड़ जाएगा। हमको बुरा लगता है। कोचिंग का स्थापना वर्ष मनाते हैं आप तो दो दो दिन पूरा रोड सजा देते हैं, ऑर्केस्ट्रा करवाते हैं, नाच करवाते हैं, उसमें आपको डिस्टर्ब नहीं होता है कोचिंग, वो मैंने अच्छा तरीका आपका हो गया। लेकिन छात्र हित में कोई आंदोलन हो रहा है तो दो घंटा कोचिंग बंद कर दीजिएगा तो आप लोग का जो है सो रुआ सिहर जाता है। और बोलते हैं क्लास में कि ये सब ये सबसे कुछ नहीं होगा, ये नेता बनना है दिलीप कुमार को। तो आज क्यों फोन कर रहे हैं भाई? दिलीप कुमार को नेता नहीं बनना है। जिन जिन शिक्षकों को लगता है कि गलत किया बीपीएससी तो उतर जाए सड़क पे, कर ले आंदोलन। हम नहीं करने जा रहे हैं कोई आंदोलन। बीपीएससी ने अच्छा सकारात्मक सुधार किया, इसका विरोध हम नहीं कर रहे हैं। बीपीएससी ने अच्छा सुधार किया, हम इसका स्वागत कर रहे हैं और हाथ जोड़ के हम बीपीएससी को धन्यवाद दे रहे हैं, अतुल प्रसाद जी को धन्यवाद दीजिए कि आपने बहुत अच्छा कदम उठाया। लेकिन ई ऑप्शन को आप हटा दीजिए, इसके लिए हम प्रयास जारी रखेंगे और इसके लिए अगर छात्र कहेंगे तो हम आंदोलन भी करेंगे। ई ऑप्शन हटना चाहिए। और ऐसा नहीं कि आज हम पहली बार ई ऑप्शन हटाने की बात कर रहे हैं, हम तीन साल पहले से ई ऑप्शन हटाने की मांग कर रहे हैं। और जब जब अतुल प्रसाद जी से मिले हमने ई ऑप्शन हटाने की मांग किया है। पीटी का रिजल्ट अपीयरेंस का दस परसेंट हो, ये सब हम मांग कर रहे हैं। तो जो सही डिमांड होगा हम करेंगे, लेकिन शिक्षकों को भी आत्मचिंतन करने की जरूरत है। अपनी अंतरात्मा से पूछिए कि आप उस समय कहाँ रहते हैं जब छात्रों के साथ अन्याय होता है जी, कहाँ रहते हैं? चुप हो जाते हैं। अगले महीना दरोगा की वैकेंसी आएगी, अगले महीना दरोगा की वैकेंसी आएगी कह कह के सब बैच बना लिए। आज तक वैकेंसी आई दरोगा की? कल कैबिनेट से पारित हुआ है। अब आप बोलिएगा कि अगले महीना आ सकता है तो चलेगा, लेकिन बताए किस आधार पर ये टीचर लोग बोल रहे थे कि अगले महीना वैकेंसी आएगी? हंड्रेड परसेंट बोल रहे हैं अगले महीना वैकेंसी आएगी, किस आधार पर बोल रहे थे? कैबिनेट से पारित नहीं हुआ, सरकार को नहीं पता था और ये टीचर लोग को पता था, बैच बना बना के सब समाप्त कर लिया। तो गलत नहीं कर रहा है स्टूडेंट्स के साथ क्या? Student की भावनाओं से खिलवाड़ नहीं कर रहे हैं ये लोग? और हम अगर आंदोलन कर रहे हैं कि वैकेंसी निकलनी चाहिए, हम आंदोलन कर रहे हैं कि दरोगा बहाली में पारदर्शिता आना चाहिए, हम आंदोलन कर रहे हैं सचिवालय सहायक में पारदर्शिता आनी चाहिए, हम आंदोलन कर रहे हैं कि सीबीआई जांच होनी चाहिए बीपीएससी में धांधली सेटिंग की, तो इन लोगों को दो घंटा कोचिंग बंद करने में रोआ खड़ा हो जाता है भाई। क्या ये लोग कर रहे हैं, मतलब नौटंकी ना कर रहे हैं। तो एक एक टीचर का हम सब कुछ जानते हैं, एक एक टीचर का जानते हैं। कल जिस तरह हमको फोन आया, हमको बड़ा ताजुब लगा कि भाई आज कैसे दिलीप कुमार को याद आ गया भाई। जब हम पंद्रह दिन जेल में रहे तो एक भी टीचर ने फोन करके नहीं पूछा बाद में कि हाँ दिलीप जी आप रिहा हो गए, जेल से आ गए तो कोई दिक्कत तो नहीं हुआ। कोई भी टीचर ने फोन नहीं किया, एक भी टीचर ने नहीं। लेकिन आज जब वो कोचिंग बंद होने पे आया तो आज फोन कर रहे हैं कि दिलीप जी आंदोलन कीजिए। तो दिलीप जी कोचिंग वाला के कहने पे आंदोलन थोड़े करता है। कोचिंग वाले हम छात्र के साथ हैं, छात्र हित में लड़ाई लड़ते हैं, किसी बिजनेसमैन या किसी कोचिंग के हित में हम थोड़े कुछ कर रहे हैं। तो छात्रों से भी हम ये करें कि मेरी बात का जो है सो मतलब होता है, वैसे ऐसे बिना मतलब का हम कुछ नहीं बोलते हैं। और कल जब रात में वीडियो मेरा चला तो उस पर कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि कोचिंग वाले से मिल गए हैं तो कोचिंग वाले का सपोर्ट कर रहे हैं। ऐसा बात नहीं है, कोचिंग वाले के विरोध में तो इतना हम बोले हैं जितना कोई नहीं बोला होगा। अभी भी हम बोल रहे हैं, पहले भी बोले हैं। तो आप लोग, मेरा कहना इतना था कि आपने परिवर्तन किया ठीक है, सुधार किया उसका स्वागत करते हैं, लेकिन आप सिस्टमेटिक कीजिए, जो भी करना है सिस्टमेटिक कीजिए, चूंकि वह की स्थिति ना हो। तो चलिए एक अच्छी बात है कि कम से कम अभी फॉर्म भरने का भी दस दिन टाइम दे दिया गया, तो ये अच्छी बात है, इसका हम स्वागत करते हैं। और अभी फॉर्म भरते समय ही सारा कुछ क्लियर कर दिया। और एक बात और हम मांग कर रहे हैं, ई ऑप्शन तो हटना चाहिए और वीडियोग्राफी होनी चाहिए, इंटरव्यू की वीडियोग्राफी होनी चाहिए।
उसके लिए उसके लिए विधानसभा में क्लियर कट मना कर दिए हैं विजेंद्र यादव कि इंटरव्यू नहीं हो सकता है।
हम उसका भी जवाब देंगे। अतुल प्रसाद जी से हमने कहा था इंटरव्यू करवाइए, इंटरव्यू का वीडियोग्राफी करवाइए, उन्होंने इस पर कहा था कि हम इस पर विचार करेंगे, आपका सुझाव बहुत अच्छा है, तो हम फिर मिलेंगे, उनको बोलेंगे। और विजेंद्र प्रसाद जी जो बोल रहे हैं, इतने बुजुर्ग नेता हैं, हमको तो क्या कहें इनको हम, ये जो तर्क दे रहे हैं कि कहीं भी इस तरह की व्यवस्था नहीं है यूपीएससी में या अन्य सिविल सेवा में, तो कहीं यूपीएससी में या कि कहीं अन्य सिविल सेवा में डेढ़ सौ का डेढ़ सौ प्रश्न बाहर आ गया था क्या विजेंद्र प्रसाद यादव जी? कहीं डेढ़ सौ का डेढ़ सौ प्रश्न बाहर आ गया था क्या? कहीं ऐसा हुआ था कि एक ही, एक ही आदमी जो है सात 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 साल से जमा हुआ है, उसी को परीक्षा नियंत्रक बना दिए, उसी को सचिव बना दिए, उसी को संयुक्त सचिव बना दिए, कभी ऐसा हुआ था क्या? कभी ऐसा हुआ था क्या कि बीपीएससी का चेयरमैन तक जेल चला गया हो? कभी ऐसा हुआ था क्या यूपीएससी में ऐसा हुआ है या किसी अन्य स्टेट में कि बीपीएससी का मेंबर जो है पच्चीस लाख रुपया इंटरव्यू में मांग रहा है? तो क्या ये तर्क दे रहे हैं भाई? कहीं ऐसा हुआ है क्या कि बिना कैबिनेट से पारित किए हुए और मेंस में इतना बड़ा बदलाव कर दिया गया है? कहीं नहीं हुआ है। तो आप जो तर्क दे रहे हैं वो कुतर्क है आपका। कहीं भी जो चेंजिंग आता है तो पहले कैबिनेट से पारित होता है। यूपीएससी में भी सी सेट लाया गया तो क्या ऐसे ला दिया गया यूपीएससी ने? कैबिनेट से पारित हुआ, लोकसभा से पारित हुआ। तो आप जो तर्क दे रहे हैं विजेंद्र प्रसाद यादव जी, वो गलत है आपका तर्क, ये बिल्कुल गलत है। पारद-, आप, आप सरकार की मंसूबा को स्पष्ट कर रहे हैं कि सरकार धांधली सेटिंग रोकना नहीं चाहती है, बल्कि सरकार धांधली सेटिंग में संलिप्त है और शिक्षा माफियाओं को संरक्षण दे रही है। तो इस, ये चीज़ सब बंद होना चाहिए। हर हाल में शिक्षा माफियाओं पर कार्रवाई हो और धांधली सेटिंग बंद हो और इंटरव्यू का वीडियो रिकॉर्डिंग होना चाहिए, ये ऑप्शन हटना चाहिए।
तो ये ऑप्शन हटना चाहिए, इंटरव्यू का वीडियोग्राफी होना चाहिए। और कल दिलीप जी का जो था बयान जिसको लेकर छात्र कह रहे हैं कोचिंग वालों की तरफ से, देखिए कोचिंग वाले भी शिक्षा व्यवस्था के अंग हैं, आप किसी न किसी रूप से कोचिंग से जुड़े हुए हैं तो उनकी बातें आती हैं तो ऐसा नहीं है उनकी बातों को आप भी मानते हैं, शिक्षक की बातों को और सब लोग मानते हैं, तो विरोधाभास नहीं होना चाहिए। हालांकि ये सुधार जो है ये काफ़ी प्रगतिशील है और जब छात्र इसका स्वागत कर रहे हैं तो ये सराहनीय है भी, और इसकी मांग लंबे समय से चल रही थी बीपीएससी में और चेंजिंग हुआ भी। तो आगे देखिए परीक्षा कैसा होता है। आशा करेंगे हम कि जिस तरह सुधार में ईमानदारी बरता गया है वैसे सारी प्रक्रियाओं में भी ईमानदारी बरता जाए और छात्रों का विश्वास आयोग के साथ मजबूती से बढ़े। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।